एक बार की बात है अनुराधा और मंजू दो सहेलिया अपने गाउं से दूर शहर में नोकरी क्या करती थी हमेशा की तरह आज भी वो दोनों सहेलिया नोकरी करकर शहर से वापस अपने गाउं आ रही थी मन्जू अनुराधा से बात करने की कोशिश कर रही थी लेकिन अनुराधा मन्जू से बात नहीं कर रही थी अरे यार अनुराधा जो होना था सो हो गया रात गई बात गई अब तुम इतना ज्यादे ड्रामा क्यों कर रही हो अनुरा था मैं तुम से ही बात कर रही हूँ और जब तक तुम मुझसे बात नहीं करोगी मैं तुम्हारा पीछान नहीं छोड़ूँगी मंचू यह तुम्हारे लिए छोटी बात होगी लेकिन मेरे लिए नहीं मैंने तुमसे कहा था विक्रम सर को मेरी फाइल्स दे देना तुम्हें पता भी है उन्होंने सब के सामने मेरी कितनी ज़्यादा इंसल्ट की अगर समय पर फाइल दे दे दी तो शायद ये सब ना होता यार कहा ना गल्ती हो गई माफ कर दे इंसान हूँ भगवान नहीं गलती इंसान से ही होती है आप तो मुझे माफ करती है या नहीं विक्रम सर की तो आदत है छोटी छोटी बात पर चिलाने की मैंने कहा न ये बात तेरी लिए छोटी है लेकिन मेरी लिए नहीं विक्रम सर ने मुझे डाटा है और ये सब तेरी वजहा से हुआ है इसलिए मैं तुझे माफ नहीं करूँगी और नहीं तेरे साथ घर जाऊंगी आज से हम दोनों के रास्ते अलग अनुराधा घर जाने के लिए दूसरा रास्ता चुनती है मन्जु अनुराधा को बहुत समझाने की कोशिश करती है लेकिन अनुराधा अपने दोस्त की एक नहीं सुनती अनुराधा जिस रास्ते से अपने गाउं वापस आ रही थी वहाँ पर ना कोई बस जा रही थी ना ही कोई ओटो रक्षा सड़क बिलकुन सुनसांती वहाँ पर किसी की भी चहल पहल नहीं थी यहें देखकर अनुराधा बहुत ही ज्यादा डर जाती है और वो पीछे मुड़ कर देखती है तो चारो दरफ अंधेरा ही अंधेरा चाह रह अनुराधा अब तो और भी ज्यादा डर जाती है यह क्या सड़क कितनी ज्यादा सुनसान है यहाँ पर तो किसी की भी चहल पहल नहीं ना बस ना ओटो ना रिक्षा कुछ भी नहीं अब मैं घर वापस कैसे जाओंगी यह गुस्य में मैंने क्या किया अगर मंजू से बात नहीं करनी थी तो ना करती कम से कम सही रास्ता तो चुनती यह मैंने क्या क्या अनुराधा बहुत ज्यादा डरे हुई थी और वो डड़ते ड़ते अपने कदम आगे पढ़ा रही थी कि तभी उसे आवाज आती है जैसे इस सुनसान सड़क पर कुछ आ रहा हो अनुराधा क जान में जान आती है लेकिन जब उसके सामने बाइक आके रुकती है तो उसकी रूह काँ पचाती है एक बाइक पर दो आवारा लड़के थे जो अनुराधा को परेशान कर रहे थे तो मैं एक बार के बाइस समझे में नहीं आती मैंने कहा मुझे तुमारी मदद के जरूरत नहीं है नहीं है मुझे तुमारी मदद के जरूरत चले जाओ यहां से वापस मैं कहती हूँ चले जाओ यहां से वापस मुझे तुमारी मदद के जरूरत नहीं है वहे लड़के शराबी थे और वो अनुराधा को परेशन कर रहे थे अनुराधा बहुती ज्यादा घबरा जाती है और वो भागना शरो कर देती है अनुराधा भागते भागते गिर जाती है और वो दोनों लड़के वहाँ पर आ जाते है अनुरादा बहुती जिएदा डर जाती है क्यूंकि उस उनसान सड़क पर दोड़ दोड़ तक मैंकोई रही था और रात भी बहुती जिएदा काली थी वो बहुती जिएदा डर रही थी मैं तुम्होंडे आगे हाती चोड़ती हूँ प्लीज, प्लीज मुझे जाने दो, मुझे जाने दो, कोई है, कोई है, मेरी मदद करो, मुझे बच्छाओ, कोई है, कोई है, मेरी मदद करो अनुराधा बहुत ही ज्यादा रो रही थी कि तभी वहाँ पर एक ओटो रिक्षा आ जाता है जिसे देखकर अनुराधा की जान में जान आती है ओटो रिक्षे को देखकर वो दोनों आवारा लड़के अपनी बाइक उठाते है और वहाँ से 921 हो जाते है अनुराधा वहाँ से तुरंत उठती है और ओटो रिक्षे के पास आ जाती है आपका बहुत बहुत धनियवाद आपने मेरी जान बचाई मैं आपका यह एहसान कभी नहीं भूलूंगी लेकिन आप कहा हो ओटो रिक्षे में तो कोई भी नजर नहीं आ रहा ओटो वाले भहिया आप कहा हो प्ल मुझे मेरे घर जाना है प्लीज मुझे मेरे घर पहुचा दीजिए आप कहा हो चल दी से ओटो रिक्षे में बैठे जाओ यह आवाज सुनकर अनुरादा और भी ज्यादा डर जाती है क्योंकि आवाज ओटो रिक्षे से आ रही थी और उसके अंदर कोई भी नजर नहीं आ और भी जाती है और वह दो बारा से भागना शुरू कर देती है वह दाएं बाएं कुछ नहीं देखती वह भागती रहती है और कुछ समय बाद वह ओटो रिक्षा दो बारा से उसके सामने खड़ा हो जाता है लड़की तुझे एक बार की बात समझ में नहीं आती मैंने तुझे से क्या कहा चुप चुप मेरे ओटो रिक्षा चलाने वाली चुडैल हूँ चुप चुप मेरे रिक्षे में आकर बैठ मैं तुझे तेरी मंजिल तक पहुचा दूंगी जब अनुराधा को ये पता चलता है ओटो रिक्षे में कोई और नहीं बलकि एक चुडैल है ओटो रिक्षे को एक चुडैल चला रही है तो वो बहुत ही ज़दा डर जाती है और वो दो बारा से भागना शुरू कर देती है कुछ समय बात उसे अपनी दोस्त की आवाज आती है मंजु की आवाज सुनकर अनुराधा की सांस में सांस आती है कुछ ही समय में मंजु वहां पर आ चाती है मन्जो तू यहाँ पर क्यों आई है तुझे यहाँ पर नहीं आना चाहिए था तुझे पता है यहाँ इस सड़क पर अभी एक ओटो रिक्षा था जिसके अंदर एक चुड़ल थी उस ओटो रिक्षे को एक चुड़ल चला रही थी वो बहुत खतरनाग थी हमें तुरत यहाँ से जाना होगा यही जगह बहुत खतरनाग है बहुत खतरनाग मैं तुझे अकेला कैसे छोड़ दे दी इसलिए मैं तेरे पीछे पीछे यहाँ आ गई लेकिन यहाँ तो मुझे कोई ओटो नजर नहीं आ रहा कहा है ओटो चलाने वाली चुड़ल मुझे तो दूर दूर तक कुछ भी नजर नहीं आ रहा अभी वो ओटो यही पर था उस ओटो के अंदर से आवाज आ रही थी कि मैं ओटो चलाने वाली चुड़ल हूँ और मैं तुम्हें तुम्हें तुम्हारी मंसिल तक पहुचा दूंगी तुझे तो पता ही है कि चुड़ल कितनी ज़्यादा खतरनाक होती है वो हमें कच्चा चबा जाएगी हमें यहां से भागना होगा इससे पहले कि ओटो चलाने वाली चुड़ल दोबारा से हमारे सामने आ जाए हमें यहां से जाना होगा अनुराधा और मंजू इस रास्ते को जल से जल पार करना चाहती थी और वो दोनों जाही रही थी कि तभी उन्हें ऐसा लगता है जैसे किसी ने अपने लंबे हातों से उन्हें पकड़ लिया हो अनुराधा तुमने ठीक कहा था यह रास्ता तो बिल्कुल भी सेफ नहीं है कौन है किसने हमें पकड़ा है छोड़ो हमें मैं कहती हूँ छोड़ो हमें चुप चाप मेरे ओटो रिक्षे में आकर बैठ जाओ मैं बुरी चुड़ैल नहीं हूँ मैं बहुत अच्छी हूँ मैं तुम्हारी जैसी लड़कियों की मदद करती हूँ अगर मैंने तुम्हें यहाँ अकेले छोड़ दिया तो इस सुनसा सड़क पर जो आवारा भेडिया घूम रहे हैं इनसान की शकल में वो तुम्हें मार देंगे इसलिए मुझे तुम्हें उनसे बचाना है चुप चाप मेरे ओटो रिक्षे में आकर बैठ जाओ मंचू और अनुराधा को बहुत ही ज्यादा डर लग रहा था लेकिन अब उनके पास कोई ओप्षन नहीं था अगर वो चुडल की बात नहीं मानती तो वो चुडल उन्हें यहाँ पर भी कच्चा आसानी से चबा सकती थी इसलिए वो चुडल की बात मानकर ओटो रिक्षे हाँ हाँ अरे तुम्हें तो मेरे ही गाँ जाना है मैं भी तो सीता पुर्की ही हूँ हाँ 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 चलो अच्छा है कि मेरी ही गाँ की लड़किया मेरे ओटो रिक्षे में बैठी हैं तुम अराम से बैठी रहो मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगी मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही आप तो एक चुड़ाल है और चुड़ाल तो बहुती ज़्यादा खतरनाक होती है वो इंसानों को छोड़ती नहीं है लेकिन आप तो बहुत अच्छी है और चुड़ाल होकर आप ओटो रिक्षा क्यों चलाती है मैं ओटो रिक्षा इसलिए चलाती हूँ ताकि तुम्हारी जैसी लड़कियों की मदद कर सकूँ क्या आप बता सकती है कि आपकी मौत कैसे होई थी आप चुड़ाल कैसे बनी आपको किसने मारा यहे बात आज इसे दस साल पहले की है मैं अपने माता पिता के साथ हसी खुशी रहा करती थी मेरे पिताजी एक ओटो ड्राइवर थे जब मैं पांस साल की थी तब से ही अपने पिताजी से कहती थी पिताजी पिताजी मुझे बड़े होकर ओटो चलाना है पिताजी भी हसकर कह दिया करते थे हाँ हाँ क्यों नहीं मेरी जगह तुम ही ओटो चलाना जब तक तुम बड़ी होगी मैं तो बूढ़ा हो चुका हूंगा अच्छा फिर क्या हुआ बड़े होकर आपने ओटो रिक्षा चलाया जैसे जैसे मैं बड़ी हुई वैसे वैसे हमारे घर के हालात बदल चुके थे पिताची एक गंभीर बीमारी की चपेटी में आ चुके थे और अब उनकी जिम्मेदारी मेरे कांधों पर आ चुकी थी कुछ समय में मैंने ओटो चलाना सीख लिया और अपने पिताची की जगा मैं ओटो लेकर सड़कों पर आ गई मैं एक लड़की थी और ओटो चलाती थी जिस वजह से मुझे बहुती ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा मुझे लोगों की बातों का बुरा नहीं लगता था एक कांध से सुनती थी और दूसरे कांध से निकाल देती थी क्यूंकि मुझे अपना घार देखना था हमेशा की तरह ओटो रिक्षा चला रही थी रात के बारा बज रहे थे दो शराबी लड़के मेरे ओटो रिक्षे में आकर बैठ गए उन्होंने बत तमीजी की मैं किसी से डरने वालों में से नहीं थी मैंने भी डटकर उनका सामना किया लेकिन वो दो थे मैं अकेली थी मैं मुकाबला नहीं कर सकी और उन्होंने इस ओटो के साथ मुझे जला कर मार दिया अच्छा इसलिए तुम ओटो चलाने वाली चुडायल बन गई हाँ उन्होंने मुझे जला कर मार दिया और उसके बाद मैं एक चुडायल बन गई चुडायल बनकर मैंने उन दोनों को बहुत अच्छी तरह सबग सिखाया और बस उसी समय सोच लिया कि किसी भी लड़की को सुनसान सड़क पर अकेले नहीं रहने दूंगी उनकी मदद के लिए ओटो रिक्षा चलाऊंगी बस उसी समय से चुडल ओटो रिक्षा चलाने वाली बन गई आप बहुत अच्छी हैं और आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं चुडल की आप बीती सुनकर मंजू और अनुरादा को बहुत ज्यादा दुख होता है और ओटो चलाने वाली चुडल उन दोनों को उनके घर पर लेकर चा रही थी कि तब ही रास्ते में एक लड़की और चुडल को अपने सामने देखकर वो दोनों लड़के थर-थर कापने लगते हैं तुम्हारी मौत तुम्हारे सामने खड़ी है मौत को देखकर डर लग रहा है थर-थर काप रहे हो अभी तो बहुत महन बन रहे थे तुम और टो चलाने वाली चुडल से नहीं बच सकते हैं वो दोनों लड़की बहुत ही ज्यादा डरे हुए थे और वो भागने की भी कोशिश करते हैं लेकिन वो चुडल से कैसे बच सकते थे चुडल उन दोनों को पकड़ लेती है और उन्हें बहुत अच्छी तरह से सबक भी सिखाती है दोनों लड़की कान पकड़ कर उस लड़की से माफि मांगते हैं और वादा करते हैं कि दो बारा से कभी वो किसी लड़की को परिशान नहीं करेंगे चुडल उन दोनों लड़कों को छोड़ देती है और उस लड़की को भी अपने ओटो रिक्षे में बिठाती है और उसे भी उसके घर पर छोड़कर आ जाती है वो तीनों लड़किया और टोच लाने वाली चुड़ाल को धन्यवाद कहती है अरे बिटिया तुम दोनों कौन हो और यह पैसे तुम मुझे क्यूं दे रही हो हम दोनों आरती के दोस्त हैं हम यहां पर नहीं थे हमें आरती की मौत का बहुत दुख हुआ देखिए हम भी तो आपकी बेटियों की ही तरह है हम आपकी मदद करना चाहते हैं यह पैसे रख लीजिए ज्यादा नहीं है आप दोनों का गुजारा हो जाएगा अनुराधा और मंजू ओटो चलाने वाली चुड़ाल के माता पिता को कुछ पैसे दे हैं अनुराधा मुझे खुशी है कि तुम्हारी नाराजगी भी दूर हो गई और हमारी दोस्ती भी तूटने से बच गई मैं तुमसे वादा करती हूँ दो बारा ऐसी गलती कभी नहीं करूंगी ठीक है अरे नहीं नहीं मैंने भी कुछ ज्यादा ही ओवर्यक्ट कर दिया म और इस तरह से दोनों दोस्तों में दोबारा से दोस्ती हो चाती है और वो हसी खुशी एक साथ आना जाना शुरू कर देती हैं और वो ओटो चलाने वाली चुडैल को भी देन्यवाद कहती है और वो चुडैल भी उन दोनों को देन्यवाद कहती है क्योंकि वो दोनों उसक पीछे उसके माता पिता का ख्याल रख रही थी।